हे एवर्बन कैसे हैं आप सब आयो हूप आप सब ठीक होंगे और आज हम आए अपनी नानी के गड़ तो आपको लेकर चलते हैं भाई के ओफिस में असलाम वालीकुम असलाम कैसी है आप कुछ परशानी तो नहीं हुई आप को आने में और कैसी है आप आपको बहुत बहुत बदाया आपके ओफिस के लिए और फैक्टरी की वह बहुत बहुत शुक्रिया आपको वाकी मुबारक बात की मुस्तहिक तो आप भी है माशालला अपने किस तरह से हम सब लोगों का नाम रोशन किया वा है एक मिसाल काइम की है और हमारा सीनागर उसे चोड़ा कर दिया माशालला आप मुबारक बात की मुस्तहिक हैं बहुत ज्यादा मुस्तहिक हैं माशालला तो आपको मिलवाते हैं अपने भाई से तो हम पूछेंगे आपकी भाई ने जॉब छोड़कर ये काम शुरू किया तो आप बताइए सबको कि आपने कैसे कैसे ये शुरू किया आपकी दिमाग में कैसे आया एक्चुली क्या था मैं 2015 में बीटेक पासा उट था उसके बाद मैं प्लेस हो गया तो मैं बैंगलोर गया वन येर मेरे महा जॉब की और फॉर येर्स का मुझे जॉब एक्सपिरेंस रहा उसके बाद मेरा देली ट्रांसफर हुआ तो धीरे धीरे मैं गाउं आने लगा और लोगों से मिलने जुनने लगा नजदी किया बढ़ने लगी और इसी तरह मैं धीरे धीरे सोशल एक्टिवीटी मैं खुद करता था लोगों की और अल्लह ताला मुझसे काम लेता था मुझे बड़ी खुशी महसूस होती थी इस चीज़ से और बड़ा एक सुकून मिलता था मुझे और ऐसे धिरे धिरे मैं गाउं में आता गया तो गाउंवालों से सब अपने लोगों से लगाओ और बहुत जादा प्यार मिला था मुझे उस टाइम पर आज भी है लोगों का प्यार है बहुत जादा तो मैंने यहां से जाना फिर मुनासिब नहीं समझा मेरा यहां दिल लगा और दिल को एक अलगी सुकून मिलता था यहां पर लोगों खिदमत करने के बाद फिर मैंना सोचा कि यही कुछ पूस कारोबार स्टार्ट किया जाए कारोबार शुरू किया जा जाए सीठ हमारी रिजव हो गई थी तो चुनाओ हम लडनी पाये खा फिर यहां से जाने का मेरा दिल नहीं किया, लोगों से इतना जादा लगाऊ हो गया था, इतना जादा प्यार जब सलोगों का मिलने लगा था, फिर इस्तखारा कराया, लोगों से मशुरा किया, कि यहां पर रहकर क्या वर्क स्टार्ट किया जाए, क्या काम किया जाए, अल्ल सपास में जितनी भी मैक्जिमम ग्राम पंचायत हैं सब जंग हमारी टाइल्स की सप्लाई होती है प्राइवेट्स कलोनिय होती है उनमें जाती है अलम्दुल्लाह ओडर भी पूरे नहीं हो पाते हैं बहुत अच्छा माशाललह रहे हैं तो अगर आपको भी चाहिए तो आप सपर कर सकते हैं और अम्यापको दखाते हैं ठेक है की तो चलिया तेसी सलीया है न आप जैसा जानने चाह रही ही थी हमारे प्रोड़क्शन के बारे में तो में आपको पुरा रों माठीरील से लेकर और पुरा एप्रोडक्शन तक मस्शिनेरी वगरे के बारे में इन्शाललह सब जानकारी देता हूं आपको सब बताताओं आपको हुसी मैं नी यहाँ पर हमारी टाइल्स जो हैं कंप्लीर तयार द्यार रखी वी अब इनकी पानी से तरही होती है ईनकी जी छेंसे साथ दिन तक तरह होती है उसके बार डिलीवरी होती है यह यह हमारे मशीन के सैट अप है दोनों एक इधर सैट अप है दोनों तो गाउं की लोगों को भी आपके हो जैसे रोज़गार मिल रहा होगा जी यही परपस था कि गाउं में अगर इस तरह का हम को बिजनिस स्टार्ट करेंगे तो अब इसलिए गाउंवालों को भी इसका प्रोफिट बेनिफिट मिलेगा कुछ ने कुछ जरूर और माशाललह इसका फीड़बैक भी अच्छा है काफी यहां पर दूर दूर से लोग यहां पर हमारे पास स्टाइल्स के लिए आते हैं दूर दूर तक जाना जाता है कि टे यह क्लर मिक्चएर है और इसके बाद हम जो है हमारा यह वाऑब्रेट मिक्चर होने के बाद इस ट्रे में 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 डलता है उसके बाद उसमें रो मटेरियल डाला जाता है और फिर वाइबरेटर पे उसके बाद दस से पंदर देखे लिए उसको कवर कर दिया जाता है उसके बाद पर उसके बाद बिली भी गड़ाता है यहां पर नाइट का हमने सैट अप लगाएवा है डे मैं नाइट में जैसे हमारी requirement होती है उसी के according हम वर्क कराते हैं तो भाई आप नहीं कैसे स्टार्ट किया था क्या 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 प्रोब्लम आएती कहां से स्टार्ट कोई भी बिजनिस आप करते हैं छोटे लेवल के हो या बड़े लेवल के हो इस ट्रगल तो करना ही पड़ता है आपको जाहिर सी बात है पर बिजनिस स्टार्ट किया था दिरे दिरे हमने इन्वेस्ट किया और उसी अमाउंट को हमने छोटे अमाउंट को सरकल हमारा घूमता चला गया और दिरे दिरे ऐसी बढ़ता चले गया सबसे बड़ी चीज है अल्ला का शुकर है अल्ला की खास मदद हमारे साथ रही अलहमद सितंबर में ही अभी ओडिट कराया है अपना अपनी फर्म का तो परिशानियां तो सब वर्क में रहती हैं लेकिन परिशानियों से घबराना नहीं है मुश्किलों के बाद ही राहत है और मुश्किलों के बाद ही राहत है जब हमारी दाथ ये जह रहा है कि लगी जास से मदद आई तो यही यह बस के छोटे से जोटे सबसे सबसे बढ़े दूर्ण करेंगा है वो हमें जरूर मिलकर रहेगा और किसी के नुकसान पहूचाने से नुकसान नहीं पहुचता है किसी के फायदा पहुचा सकता है। ये सब चीज अल्ला न अपने गबजे में रखी बस हमें मेहनत करते रहना हैं। अपनी कोशिश हो को लगातार जारी रखना है बाकि अल्ला पर यकिन रखना इंशालला जरूर कामियाभी मिलेगा उसका फल आपको जरूर मिलेगा तो श्वेब भाई अगर कोई मेरे चैनल से आया आपके पास लेने तो आप उनको क्या डिसकाउंट देंगे अगर आपके चैनल से कोई आएग सिर्फ उत्रे में टाइस लेंगा कोई प्रोफिट नियुक्त से अजब तो आप लेने आ सकते हैं मेरे कजिन ब्रादर हैं ये तो आपको मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग बाइब आएइग अ करें?